सुप्रभात बच्चों, आइए हम पढ़ेंगे कक्षा नौ की संस्कृत। हमारा प्रथम पाठ है भारतीय बसंत गीति। इसमें ध्यान दे, देंगे सभी बच्चे। संस्कृत में कुछ चैप्टर के क्वेश्चन आंसर छूटे हुए हैं और कुछ चैप्टर ही में से तो जो छूटे हुए हैं वो नोट है इसमें, ये आपको कवर करना है। जैसे कि प्रथम पाठ भारतीय बसंत गीति, भारत माता बसंत के माध्यम से एक गीत प्रस्तुत करते हैं लेखक इसमें। तो इसके एक पदन क्वेश्चन आंसर नहीं दिए बुक में, तो ये देखेंगे लिखेंगे हम। एक पदन उत्तरम लिखत। कवि काम संबोधयति, कवि किसको संबोधित करते हैं? तो वाणी को। कवि वाणी कम वदतु प्रथार्थयति, कवि वाणी को किस माध्यम से बोल रहे हैं या प्रस्तुत कर रहे हैं, बोलने के लिए कह रहे हैं, तो वीणा के माध्यम से, वीणा के माध्यम से। कीदृशी वीणाम निदानयतु प्रधारयति, क्या वीणा बजाने से नया क्या हो रहा है, क्या निकल रहा है, तो ये नवीना मतलब कि नई भावना जागृत होती है। गीति कथम गातु कथयति, गीता किस कैसे गाया जा रहा है, तो मृदु मतलब कि अच्छी वाणी में, अच्छी भाषा में। सरसा रसाला कदा लसंती, तो सरसा मतलब होता है कि बसंत ऋतु में जो सरसों रहती है, सरसों रसाला आम का वृक्ष लसंती, ये कब होते हैं? सरसों और आम के में रस कब आता है? बसंत ऋतु में। द्वितीय पाठ है स्वर्ण काका, सोने के कौआ रहता है उसकी एक कहानी दी हुई है, इसमें आपके एक पदन क्वेश्चन आंसर छूटे हैं। माता काम अधिसत, तो माता किसके लिए बुला रही थी? अपनी पुत्री को काम दिया था उसने अपनी पुत्री को बुला के। स्वर्ण काका कान आखादत, सोने का जो कौआ था वह क्या खा रहा था? तांदुलान मतलब कि चावल खा रहा था। प्रसादा कीदृशा वर्तते, उसने राजमहल को कैसे देखा, कैसे कल्पना की? तो स्वर्ण माया, एक सोने की बनी हुई महल, उसके बारे में वो सोचने लगी थी। गृहगमत्या तथा का समुद्घटिता, तो जब घर में सभी लोग थे तब क्या हुआ? मंजूषा, मंजूषा मतलब कि इच्छा के अनुसार काम हुए। लोभाविष्ट का बालिका कीदृशी मंजूषा नास्यति, तो लोभ के कारण बालिका ने क्या इच्छा की? ब्रह्म ब्रह्मताम। तृतीय पाठ है गोदुदहमन, किसी की बुक में दिया है सोम प्रभम, तो आपको करना है गोदुदहमन। एक पदन प्रश्न उत्तर है। मल्लिका पूजार्थ शाखा भी सह कुत्र गच्छति इस, मल्लिका पूजा के बाद पूजा के लिए सभी सखियों के साथ कहाँ गई हुई थी? काशी विश्वनाथ मंदिरम। उमाया पितामहेन कति सेठ कार्तिकम दुग्धम अपेक्ष्य स्म। उमा ने अपने पिता के लिए कितने लीटर दूध देने के लिए किया? सेठ कार्तिकम मतलब होता है लीटर, तो त्रिशत, तीस लीटर। कुंभकार घटनाम किमर्थ रचयति? जो कुम्हार रहता है वह किसकी रचना कर रहा था? एक घड़े के समान जीविका हो तो व्यक्ति के जीवन के बारे में। कानी चंद्रस जिह्वलोप तो नाम वर्धते स्म। चंदन किसके लिए सोच रहा था? अपनी जिह्वा किसके लिए लुभा रहा था? जीव मोदकानी लड्डू के लिए। नंदनिया पाद प्रहारो कहा रक्त संचरती अभ्यतन। नंदिनी ने किसके लिए कहा था कि रक्त संचार हो रहा है? चंदन से कहा था। पूर्ण वाक्यन उत्तरम लिखत। मल्लिका चंदनस मास पर्यंतम धेनु कथम आकृतम। मल्लिका चंदन से कुछ समय बाद धेनु के बारे में बोलती है कि हमें क्या करना चाहिए। मल्लिका बोलती है, मल्लिका चंदनस मास पर्यंतम धेनु घासादिकम गुड़ादिकम च भोज्यात् कदाचित विषणयो तेल लेपयात तिलकम धारयात रात्रो नीरजन्यापि तोष्यता। मल्लिका बोल रही है कि कुछ समय बाद हमें गाय के लिए घास देना चाहिए, गुड़ देना चाहिए और भोजन देना चाहिए। हमारे लिए विषैले तेल का लेप बिल्कुल भी नहीं करना है, उसे नहीं लगाना और रात में तिलक भी नहीं लगाना है। काल्हा कस्य रसम पिबती, तो समय के लिए रस कब पी, समय के अनुसार रस कब पीना चाहिए? तो कालस अनादानस प्रदानस कर्तव्य च क्षिप्रा आक्रिय आक्रियमाणस रसम पिबती। समय के अनुसार वो बोल रही है, समय के अनुसार दान करना चाहिए और अपने कर्तव्य करना चाहिए, क्षिप्रा में जाके स्नान करना चाहिए, तब हमें रसपान करना है पानी। उन्होंने प्रतिज्ञा की थी जो बच्चों ने। घटमूलत यदा मालिका स्वभूषणं ददतु प्रत्यते तदा कुंभका कुंभकारा किम वदति। जो मूल्य है उसको मालिका ने किसके समान बताया है? कुंभकार ने एक वर्णन करके। पुत्र के, अपने पुत्र से बोल रही है, ना हम पाप करोमि, हमें कोई पाप नहीं करना है। कथमपि नेक्षामि तम आभूषण विहीनम कृतम, यदि हम पाप करेंगे तो हमारे नेत्र रूपी आभूषण है वो विहीन हो जाएंगे। न तो यथाभिलाषम घटान, और हमारे अंदर ये अभिलाषा भी नहीं रखना चाहिए, इच्छा भी नहीं रखना चाहिए कि हम दूध का विक्रय घट मूल्य ददातु, या हम दूध का कोई विक्रय मूल्य दे सकते हैं। मालिकाया किम दृष्टा धेनु ताड़ाना वास्तव किम कारणम ज्ञातम। मल्लिका गाय के बारे में एक वास्तविक कारण बता रही है कि वो तालाब के किनारे क्यों गई? धेनु मासपर्यन्ते दोहनं न कृतवान् कृतं सा पीड़ान् अनुभवति स्म। एतत् सर्वद्रष्टा धेनु ताड़नस्य वास्तविक कारणं ज्ञातम्। गाय कुछ समय के लिए महसूस करने लगी कि सब उसका, कोई उसका दोहन ना करे तो वो पीड़ा से सभी से दुखी का अनुभव करते हुए सबकी आंखों से दूर एक तालाब के किनारे जाके बैठ गई। मास पर्यंत धेनु आदोहनस्य किं करणीयं? कुछ समय बाद धेनु गाय का आदोहन क्यों नहीं किया गया? मास पर्यंत धेनु आदोहनस्य कारणं मासान्ते अधिकाधिकं दुग्धं प्राप्ति आसीत्। वह कुछ समय बाद अधिक से अधिक दूध देने लगी। रेखांकित प, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माण करोत। जो प्रश्न रेखांकित है वो हमें प्रश्न निर्माण करना है। मल्लिका सखाभिः सह धर्मयात्रा गच्छति। इस प्रश्न निर्माण में हम पीछे प्रश्न वाचक चिन्ह लगाते हैं क्योंकि हमने उत्तर से प्रश्न बनाया है। तो मल्लिका काभिः सह धर्मयात्रा गच्छति स्म। चंदना दुग्धदोहनं कृत्वा एव स्वप्राप्तस्य प्रबन्धनम् अकरोत्। चंदना दुग्धदोहनं कृत्वा एव कस्य प्रबन्धनं करोति। मोदकानि पूज्यमित्यानि रचयन्ती आसन्। तो कानि पूज्यमित्यन्ति रचयन्ती आसन्। मल्लिका श्वापति चतुरातं मान्यते। तो मल्लिका श्वापति कथं मान्यते। नंदिनी पदाभ्यां ताडित्वा चन्दनं रक्तसञ्चारित करोति। कापादानाभ्यां ताडित्वा चन्दनं रक्तसञ्चारिता करोति। मंजू सहाय सहायता भावार्थ रिक्त स्थानानि पूरयत। जो प्रश्न उत्तर इसमें दिए हैं कोष्टक में, इनकी सहायता से, वाक्यों की सहायता से इस भावार्थ को पूरा करना है। यदा चंदना स्वप्नाय काशी विश्वनाथ प्रति धर्म यात्रा विषय जानाति तदा। जब चंदन स्वप्न में काशी विश्वनाथ मंदिर गया, वहाँ की धर्म यात्रा के विषय में जाना, तो वह क्रोधित न भवति है, तो वह क्रोधित नहीं हुआ। यत् तस्य पत्नी गृह व्यवस्थायो कथयति, वह अपनी पत्नी से बोलने लगा घर की सारी व्यवस्थाएं बनाओ और अपनी सखियों के साथ। सखाभिः सह भ्रमणार्थ गच्छति अपि, हम अपनी सभी सहेलियों के साथ घूमने जाएंगे। तु तस्य यात्राया कृते मंगल कामना कुर्वान, और सभी की यात्रा में हम मंगल कामना करेंगे। जब हम यात्रा के लिए जाएंगे तो मंगल कामना करेंगे। कथयति यत् तव मार्ग सेवा अर्थात कल्याणकारी भवन्तु, भगवान सभी के क्या करेंगे, कल्याण करेंगे। मार्ग में, रास्ते में जो शिव भगवान पड़ेंगे काशी विश्वनाथ मंदिर में, वो सभी का कल्याण करेंगे। मार्गे कदाचित बाधा तब कृते समस्या न उत्येद, तो हमें रास्ते में कोई भी बाधा या समस्या नहीं आएगी।
एतेन सिद्ध्यति यत् चंदना नारी स्वतंत्रताया सार्थकम आसीत्। इसी के लिए सभी की कामनाएं सिद्ध होंगी और नारी स्वतंत्र रूप से काम कर सकती है, सार्थक हो सकते हैं। फिर आपको घटनाक्रम लिखना है, तो आपकी बुक में ऊपर नीचे वर्ड दिए हैं, वाक्य दिए हैं, इसमें हमने आपको सही क्रम लिखा हुआ है सभी वाक्यों का घटनाक्रम। मल्लिका पूजार्थ मोदकानि रचयन्ती, मल्लिका पूजा के लिए लड्डू बना रही थी। सा शाखा विषय तीर्थयात्रो काशी विश्वनाथ मंदिरम प्रति गच्छति। वह सभी सखियों के साथ तीर्थ यात्रा के लिए काशी विश्वनाथ मंदिर गई। उमा मान्यते उत्सार्थ दुग्धम आवश्यक विषय चंदनम सूचयति। उमा ने जो उत्सव मनाया जा रहा था कार्यक्रम, उसमें दूध के बारे में एक आवश्यक विषय बताया। किसको? चंदन को बताया। चंदन उत्सव समय अधिक दुग्ध प्राप्त मास पर्यंत दोहनम न करोति। चंदन ने उस उत्सव में अधिक दूध प्राप्त करना और उसका दोहन ना करने के बारे में बताया। चंदनस्य पत्नी तीर्थ यात्रा समाप्त गृहं प्रागच्छति। चंदन की पत्नी तीर्थ यात्रा समाप्त करके घर आई। उभावो चंदनिया उभावो नंदनिया सर्वविधि परिचय कुर्वती। उमा सभी उभा नंदिनी सहित सभी से परिचय कराने लगी। उत्सव दिने यदा दुग्धं प्राप्तं करोति तदा नंदिनी पदेन प्रहारिता। उत्सव के दिन दूध कैसे प्राप्त किया जाता है इसके बारे में बताया और नंदिनी को पद प्राप्त किया, पद दिया। कार्याणि समय कार्यकारिणी इति चंदना नंदिनिया पद प्रहरण अवगच्छति। जब कार्य समाप्त हो गया तो चंदन और नंदिनी दोनों को एक पद भार दे दिया गया। अब आपको लिखना है अधोलिखितानि वाक्यानि का कम प्रति कथयति इति प्रदत्त स्थानं लिखित। तो कौन सा वाक्य किसके लिए कहा गया है? धन्यवाद मातुल यमधुना, ये किसने कहा है? उमा ने कहा है चंदन से। त्रिसेठ कामितम दुग्धम शोभानाम व्यवस्था भविष्यति, ये चंदन ने कहा है उमा से। मूल्यम तु दुग्धम विक्रय ददतु शक्येत, चंदन ने कहा है देवेश से। पुत्र के नाहम पाप करोमि, देवेश कहता है मालिका से। देवी मायापि ज्ञातम यदशाभि सर्वे धानुचित्तम कृतम, जिस चंदन बोलता है मल्लिका से। अब आपके पाठ में दिया है प्रश्न नंबर सात, पाठस्य धारण प्रदत्तानां संधि विच्छेद करोत। तो शिवास्ते शिवा प्लस ते, मनहरा मना प्लस हरा, सप्ताहांते सप्ताह प्लस अंते, नेक्षामि ना प्लस इच्छामि, अनुत्तमा अति प्लस उत्तमा। पाठ धारण अधोलिखित पदानां प्रकृति प्रत्यय च संयोजका विभाज्य व लिखत। तो करणीयम का होगा क्रा प्लस अनियम, बी प्लस क्री प्लस लेप का होगा विक्रिय। पठिताम का पठ प्लस कत, ताड प्लस कत्वा का ताड़ित्वा, दोग्धुम का दु प्लस तुमुन। चतुर्थ पाठ है कल्पतरु। कल्प वृक्ष के बारे में बताया गया है। एक कहानी है, जीमूत नामक नामक जो व्यक्ति है वह वहाँ का राजा है और वह कल्प वृक्ष की महिमा बताता है कि यह हमें किस प्रकार लाभकारी है। तो इसमें एक पदन प्रश्न उत्तर है। जीमूत वाहना कस्य पुत्र अस्ति? जीमूत वाहन किसका पुत्र था? जीमूत केतु का। संसारो अस्मिन् का अनाश्वर भवति? संसार में अनाश्वर क्या है? परोपकार है। जीमूत वाहना परोपकारे फल सिद्धयो काम अधातयत, ये है कल्पपादम। जीमूत वाहन सर्वभूतानुकंपनाय सर्वत्र किम प्रथिताम यशा। कल्पतरु भुवि कानि अपसरणात् वसूनि। अब है आपका पश्य पाठ सूक्ति मैक्तिकम। एक पदन प्रश्न उत्तर। वित्त क्षीण कीदृशा भवति? अक्षीण। कस्य प्रतिकूलनं कार्याणि परेषां न समाचारित। जो हम प्रतिकूल कार्य करते हैं तो हमें किसका समा कहाँ से समाचार मिलता है? हमें उसका अपनी आत्मा से। कुत्र दरिद्रता न करोति, हमें कभी दरिद्र वचन नहीं बोलना चाहिए, बुरे वचन नहीं बोलना चाहिए। वृक्ष स्वयं कानि न खादन्ति, वृक्ष स्वयं फल नहीं खाते। का पुरालब्धि भवति, सभी के लिए वो क्या दे रही थी? छाया। अब है आपके पर्यायवाची शब्द। आम्रम का होगा रसाला, अमृतम फलम आम्र। नेत्र का नयन चक्षु लोक्षणम। गणेश का गजानम लंबोदर गणपति। अग्नि का है पावका अनल हुतासन। पुष्प का है सुमन कुसुम पुहुप। नदी का सरिता तटिनी और बारी। ये सभी आपको बुक में नहीं दिए गए हैं, ये कंप्लीट करना है। धन्यवाद। बाकी आपको सभी चैप्टर जो भी बुक में दिया हुआ है सारा कंप्लीट करना है, ठीक है। धन्यवाद।